Good morning my dear friends and students, मैं शगुन भारद्वाज स्वागत करता हूं आपका हमारे YouTube channel AFTER SCHOOL ACADEMY पर। सो डियर स्टूडेंट्स, आज ये वीडियो मैं जो आपके लिए लेकर के आया हूं, ये लेकर के आया हूं 2024 CUET एस्पिरेंट्स के लिए। ठीक है, बहुत सारे स्टूडेंट्स, अ, जो अभी 2024 CUET के लिए जा रहे हैं वो लोग थोड़ा कंफ्यूज होते हैं कि सर कैसे प्रिपरेशन की जाए, क्या क्राइटेरिया होना चाहिए, क्योंकि देखिए 2023 का बैच तो सब अपने अपने कॉलेज में जा चुका है, वहाँ पे एकेडमिक्स भी स्टार्ट हो चुके हैं and they are doing quite well. अब जो नंबर है वो है हमारे नेक्स्ट एस्पिरेंट्स का, 2024 एस्पिरेंट्स का। और इसमें भी सबसे इंपॉर्टेंट जो स्टूडेंट्स हैं हमारे लिए वो वो हैं जिनके बोर्ड exams भी चल रहे हैं, बोर्ड भी वो लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं और उसके साथ साथ वो CUET पर भी फोकस करना चाहते हैं। ठीक है, तो अभी कई स्टूडेंट्स मेरे से कई क्वेरीज पूछ रहे थे बहुत दिनों से कि सर हमारे बोर्ड exams भी हैं, उनका प्रेशर भी है और 2024 में हम CUET भी अटैम्प्ट करना चाहते हैं, एग्जाम के बाद हमें बहुत कम टाइम मिलता है प्रिपरेशन करने का जनरली, तो क्या एक स्ट्रैटेजी होनी चाहिए। तो बच्चों आज मैं उस स्ट्रैटेजी का पहला वीडियो लेकर के आया हूँ, आगे और भी वीडियो भी आएंगे और आगे मैं आपको CUET24 में अगर कुछ बदलाव हो रहे हैं तो उसका से related exam pattern, eligibility criteria, age limit, सारी चीज़ों के बारे में हम लोग अभी डिस्कस करेंगे। तो आज का एक छोटा सा वीडियो पूरा देखेगा जिससे आपको एक बेसिक आइडिया लगेगा कि किस तरीके से आप अपने बोर्ड एग्जाम को लेकर के और आप अपने CUET एग्जाम को दोनों के लिए फोकस कर सकते हैं। ठीक है, क्योंकि देखो बच्चों दोनों ही चीज़ें हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, हमारे बोर्ड exams भी और CUET भी, राइट। ऐसा नहीं है कि हम, अ, बोर्ड exams को बिल्कुल भी इग्नोर कर सकते हैं, क्योंकि कई स्टूडेंट कहते हैं सर अब तो CUET का रिजल्ट ही सबसे इंपॉर्टेंट होता है तो बोर्ड में अगर कुछ क-, कम परसेंटेज आएगा तो चलेगा। नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, आपको बोर्ड के लिए भी उतने फोकस करना है, क्योंकि एक बहुत बेसिक सा रीजन है चिल्ड्रन, वो ये है कि अगर आप अपना बोर्ड exams में जितना अच्छा स्कोर करते हैं, बेस्ट स्कोर करते हैं, that will boost up your confidence, right, and it is going to you know, uh, foster your knowledge, your, uh, confidence, your skills. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप अपने बोर्ड में भी अच्छा स्कोर करें और साथ साथ आप अपने CUET पे भी फोकस करें। तो इसके लिए आपको करना क्या है, अ, बच्चों, हम हमेशा कहते हैं कि जैसे एकेडमिक्स आपका जो है वो ट्वेंटी फोर इंटू सेवन वाला प्रोग्राम होता है, हमेशा ही आपको पढ़ना है, ठीक है। लेकिन जो स्टूडेंट CUET के लिए जा रहे हैं उनको हम कहते हैं कि आप मंडे टू फ्राइडे पूरी तरीके से एकेडमिक्स पे फोकस कीजिए, ठीक है। और CUET एग्जाम के लिए आप एक वीकेंड निकालिए, और वीकेंड में भी ऐसा नहीं कि पूरा टाइम आपको पढ़ना ही है CUET। वीकेंड में आप जो स्पेयर कर सकते हैं वो 2 hours on Saturday and at least 3 hours on Sunday, ठीक है। तो मैं आपको 5 घंटे का WEEKEND STRATEGY बता रहा हूँ। ये आप अगर 5 आवर्स में मिनिमम निकालते हैं और अपने बेस तैयार करते हैं क्वांट के, इंग्लिश के, रीजनिंग के, करंट अफेयर्स और जीके सेक्शन के, ठीक है, और आपका अपना डोमेन तो तैयार हो ही रहा है क्योंकि आप वो अपने एकेडमिक Boards के लिए प्रिपेयर कर ही रहे हो, तो मुझे लगता है कि that will help out you a lot, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है बच्चों, आप अपना एक पहले शेड्यूल प्रिपेयर कीजिए, राइट।
मंडे टू फ्राइडे पूरा शेड्यूल वो एकेडमिक्स का होना चाहिए, उसमें डिवाइडेड होंगे आपके स्कूल आवर्स, आपके coaching hours if you take any, और उसके बाद आपका जो है वो होम स्टडी, ठीक है, घर पे रह के आप सेल्फ स्टडी कितना करते हो। और Saturday Sunday should be devoted for CUET, थोड़ा सा टाइम वहाँ निकालिए। सैटरडे मैं सिर्फ टू आवर्स बोल रहा हूँ, लेकिन संडे क्योंकि आप जनरली लोग फ्री होते हैं तो आप थ्री आवर्स, और अगर आप तीन घंटे से भी ज़्यादा स्पेयर कर सकते हैं तो that will be very good, ठीक है। लेकिन कम से कम पाँच घंटे का वीकेंड प्रोग्राम हमें चाहिए होगा। इसमें आप स्टडी मटेरियल लेकर के, नोट्स लेकर के, ठीक है, पढ़ाई शुरू कर सकते हैं, स्टडी शुरू कर सकते हैं। बहुत जल्दी हम लोग भी आने वाले टाइम में अपनी ऑनलाइन क्लासेस लॉन्च कर रहे हैं AFTER SCHOOL ACADEMY पर CUET, IPMAT और CLAT से रिलेटेड, ठीक है। लेकिन उसके लिए आपको हमारा चैनल लगातार सब्सक्राइब करना होगा, वॉच करना होगा, वीडियोस को लाइक करना होगा और प्लीज़ अपने फ्रेंड्स के साथ भी इसको शेयर करते रहें, क्योंकि जितना ये शेयर होगा, सब्सक्राइब होगा, उतना हमारा मोटिवेशन बढ़ेगा और आगे आने वाले टाइम में हम आपके लिए और बहुत यूजफुल, बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल वीडियो जो है वो ला सकते हैं, ठीक है। क्योंकि हमारी फील्ड जो है बच्चों वो एजुकेशन है, राइट, और यहाँ पर हम आपको वही चीज़ देना चाहते हैं जो आप डिजर्व करते हो, वही आपको मिलेगा, है ना। तो मैं समझता हूँ कि एक ये छोटी सी स्ट्रेटेजी जो है पाँच घंटे वीकेंड की, ये आपके लिए बड़ा काम आएगी। अब आपको इसको भी किस तरीके से डिवाइड करना है कि उस पाँच घंटे में आप जैसे क्वांट को एक घंटा या one and half hour devote करेंगे, ठीक है, थोड़ा फिर इसी तरीके से रीजनिंग को आप डिवोट करेंगे, इंग्लिश को आप करेंगे, और आप करंट अफेयर्स और जीके को। लेकिन यहाँ पे मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगा कि करंट अफेयर जैसा सेक्शन या जीके का सेक्शन ऐसा होता है जिसके लिए कोई टाइम लिमिट नहीं है बच्चों, कोई डेफिनेट सिलेबस नहीं है, यू नो, कोई फॉर्मूला नहीं है। तो जितना इंपॉर्टेंट लेकिन क्वांट है, रीजनिंग है, इंग्लिश है, उतनी इंपॉर्टेंट आपके लिए करंट अफेयर्स भी होती है। करंट अफेयर्स के लिए बस मैं आपको एक यू नो ज़रूर से एक टिप देना चाहूँगा। पर डे आपको सिर्फ और सिर्फ पंद्रह से बीस मिनट स्पेयर करने हैं और डेली आपको टारगेट बनाना है कि जितने भी नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज इवेंट्स इंसिडेंट्स हो रहे हैं वो आपको एटलीस्ट पर डे दस क्वेश्चन प्रिपेयर करने हैं, and it won't take much time than twenty minutes, okay. That is why I told you fifteen to twenty minutes. केवल पंद्रह से बीस मिनट स्पेयर कीजिए और डेली बेसिस पे करंट अफेयर को प्रिपेयर करना शुरू करिए, क्योंकि करंट अफेयर आपके लिए बहुत जरूरी होने वाला है। It is going to be a crucial part. Every year those students who appear in their CUET exam, they come and they you know give us the feedback कि सर करंट अफेयर्स में हमारा बहुत अच्छा हुआ, सर करंट अफेयर्स हमारा बहुत अच्छा नहीं हुआ, ये प्रॉब्लम हुई, वो प्रॉब्लम हुई। तो इन सारे के सारे जितने भी चैलेंजेस हैं इनसे निपटने का सिर्फ एक ही मंत्रा है और वो है daily practice. Because current affairs के लिए मैं हमेशा एक चीज बोलता हूँ, current affair makes you aware, right. तो करंट अफेयर एक ऐसी चीज है जो आपको हमेशा अवेयर रखेगा और कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम आपको चाहिए उसके लिए करंट अफेयर्स की प्रिपरेशन करनी ही करनी है। तो मुझे लगता है बच्चों कि अब आप इसको बहुत अच्छे से समझ गए होंगे। पांच घंटे Saturday two hours, Sunday three hours, और उस पांच घंटे को भी आप अपने चार या पांच सब्जेक्ट में इक्वली भी डिवाइड कर सकते हैं, वन वन आवर। लेकिन करंट अफेयर के लिए आपको डेली मैंने कहा सिर्फ पंद्रह से बीस मिनट, न्यूज़पेपर है, वेबसाइट्स हैं, बहुत सारे न्यूज़ चैनल्स आप शाम को nine to ten prime time आता है वो देख सकते हैं, ठीक है। आप अपने, अगर आपको और भी कोई हेल्प चाहिए तो आप कमेंट में मुझे लिख सकते हो, आपको वहाँ पे प्रॉपर सोल्यूशन मिलेगा। कोई भी डाउट CUET से रिलेटेड आपके पास है, CLAT से रिलेटेड आपके पास है, IPMAT से रिलेटेड आपके पास है, आप पूछिए, ठीक है। और हम और हमारी टीम बिल्कुल आपको प्रॉपर सोल्यूशन देने के लिए हमेशा जो है वो लगे हुए हैं, आगे भी लगे रहेंगे। तो ये प्रिपरेशन शुरू कीजिए अ लिटिल बिट, ठीक है। बूंद बूंद से समुद्र भरता है बच्चों, और आप, हम वही वाली बात कर रहे हैं, आप इसको छोटी प्रिपरेशन मत मानिए, क्योंकि जब तक आप अपने क्रैश कोर्स तक पहुंचेंगे ना, तब तक आपका एक बहुत अच्छा बेस वहां पर प्रिपेयर हो चुका होगा, ठीक है। सो आई होप आज से आप ये प्रिपरेशन शुरू कर देंगे। नेक्स्ट वीडियो में मैं कुछ और इंपॉर्टेंट टिप्स के साथ आपसे मिलूंगा, राइट। अगर आपके मन में कोई भी डाउट है, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और हाँ कमेंट ज़रूर लिखिए जो भी डाउट आपको पूछना है, ठीक है। तो अगेन मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। AFTER SCHOOL ACADEMY हमारे यूट्यूब चैनल पर जुड़े रहिए और हमें मोटिवेट करते रहिए, जिससे हम आपके लिए और लगातार अच्छी चीज़ें ला सकें। थैंक यू वेरी मच। जय हिंद।